सुप्रभात बच्चों, मैं खुशबू शर्मा आज की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं कक्षा सातवीं का बसंत भाग दो का पाठ पाँच, मिठाई वाला। यह एक कहानी है बेटा, इसकी कहानी बच्चों विधा कहानी है और इसके लेखक हैं भगवती प्रसाद वाजपेयी। कहानी की ओर बढ़ने से पहले आइए हम कहानी के लेखक भगवती प्रसाद वाजपेयी जी के जीवन परिचय के विषय में जानें। भगवती प्रसाद वाजपेयी जी का जन्म कानपुर के मंगलपुर ग्राम में 11 अक्टूबर 1899 को हुआ। इनकी नियमित पढ़ाई मिडिल तक की हुई। इन्होंने कई नौकरियाँ की, लेखन कार्य जारी रखा और क्रमशः ये संपादक भी हुए। हिंदी साहित्य सम्मेलन के ये सभापति रहे और साथ ही साथ इन्होंने फ़िल्मों में लेखन के लिए भी भाग्य आजमाया। इनकी प्रमुख रचनाओं की बात करें तो प्रेम पथ, मीठी चुटकी, अनाथ पत्नी, त्यागमयी, दो बहनें, मनुष्य और देवता आदि इनके प्रमुख उपन्यास हैं। इनके द्वारा रचित उपन्यासों की संख्या तैंतीस है। कहानी संग्रह में प्रमुख रूप से मधुपर्क, हिलोर, खाली बोतल, उपहार, दीप मालिका, बाती और लौ इनके प्रमुख कहानी संग्रह हैं। इनके नाटकों की बात करें तो राय पिथौरा और छलना जो कि काफ़ी चर्चित रहे हैं। कविता संग्रह में इनकी कविता संग्रह का नाम है ओस की बूंद। इन्होंने बालोपयोगी साहित्य की भी रचना की, उर्मी और आरती जैसी पत्रिकाओं में संपादन भी किया। साथ ही साथ 1922-23 के आसपास ये माधुरी के संपादक विभाग में भी रहे। 8 मई 1973 को इनका निधन दतिया में हुआ। पाठ परिचय के माध्यम से आइए बच्चों, हम आज के हमारे पाठ के विषय में कुछ जानते हैं। मिठाई वाला कहानी जो है उसमें लेखक ने बाल मनोविज्ञान के विविध कोणों को प्रस्तुत किया है। बाल सुलभ चपलता, आकर्षण, मन की विविध भंगिमाएं इस कहानी में देखी जा सकती हैं। यह कहानी मानव मन में छिपे वात्सल्य और उसके समर्पण भाव की जीती जागती कथा है। मानव अपने हृदय के अभाव को पूर्ण करने के लिए किस प्रकार स्वयं को विश्व से जोड़कर संतुष्टि प्राप्त कर सकता है, इसका प्रकट उदाहरण यह कहानी है। आइए बच्चों, अब हम बढ़ते हैं कहानी की ओर, मूल पाठ की ओर। जो जो यह कहानी है बच्चों, यह एक फेरी वाले की कहानी है जो विविध प्रकार के सामानों को बेचकर बच्चों को लुभाने की, आकर्षित करने की कोशिश करता है। तो आइए चलते हैं मूल पाठ की ओर।
बहुत ही मीठे स्वरों में वह गलियों में घूमता और कहता, बच्चों को बहलाने वाला, खिलौने वाला। तो इस तरह से अत्यंत ही मधुर स्वर में, मीठे स्वर में वह गाता और कहता कि बच्चों को बहलाने वाला, खिलौने वाला। इस अधूरे वाक्य को वह एक ऐसे विचित्र किंतु मादक मधुर ढंग से गाकर कहता कि सुनने वाले एक बार अस्थिर हो उठते। उसके स्नेहाभिषिक्त कंठ से फूटा हुआ यह गान सुनकर निकट के मकानों में हलचल मच जाती। तो इस तरह से उसके अत्यंत ही मधुर गीत को सुनकर मधुर तरीके से जिस तरह से वह गाकर कहता तो जो भी उसकी आवाज़ सुनता वह अस्थिर हो जाता था और उसके प्रेम से भरे कंठ से इस गान को सुनकर सभी मकानों में हलचल मच जाती, सभी उसे देखने के लिए आतुर हो जाते। छोटे छोटे बच्चों को गोद में लिए युवतियाँ चीकों को उठाकर छज्जों के नीचे झांकने लगती। जो बच्चियाँ, युवतियाँ थीं, वो पर्दे, चीके मतलब पर्दे जो होते हैं उनको उठाकर अपने छज्जों से, छत के पास में छज्जे जो होते हैं वहाँ से झांकने लग जाती थीं। और साथ ही साथ गलियों में और उसके अंदर जो छोटे छोटे उद्यान होते थे उसमें खेलते और इठलाते हुए बच्चों का जो झुंड है वह खिलौने वाले को घेर लेता। तब वह खिलौने वाला वहीं बैठ जाता और अपनी पेटी खोलकर खिलौने की अपनी जो पेटी होती थी वह उसे खोल देता था। बच्चे खिलौने देखकर पुलकित हो जाते, अत्यंत प्रसन्न हो जाते। वे पैसे लाकर खिलौने का मोल भाव करने लग जाते। बच्चे खिलौने जब देखते तो बहुत ही खुश हो जाते और खिलौनों का पैसे ले आते घरों से खिलौने खरीदने के लिए और उसका मोल भाव करने लगते और पूछते, इसका दाम क्या है? और इसका और इसका। इस तरह से बच्चे खिलौनों के दाम को पूछने लगते। खिलौने वाला बच्चों को देखता और उनकी नन्ही नन्ही उंगलियों से पैसे ले लेता और बच्चों की इच्छा अनुसार उन्हें खिलौने दे देता। खिलौने लेकर फिर बच्चे उछल कूद करने लगते। तब फिर वह खिलौने वाला उसी प्रकार से गाता हुआ कहता कि बच्चों को बहलाने वाला, खिलौने वाला। सागर की हिलोर की भांति उसका यह मादक गान गली भर के मकानों में इस ओर से उस ओर तक लहराता हुआ पहुँचता और खिलौने वाला आगे बढ़ जाता। बच्चों, जिस तरह से सागर में हिलोर उठती है और वह एक छोर से दूसरी छोर तक पहुँच जाती है, उसी तरह से खिलौने वाला का यह मधुर गान जो है संपूर्ण गली भर में मकानों में एक मकान से एक गली के एक छोर से लेकर दूसरे छोर तक फैल जाता था।
आगे देखेंगे, राय विजय बहादुर के बच्चे भी एक दिन खिलौने लेकर घर आए। वे दोनों बच्चे थे चुन्नू और मुन्नू। राय विजय बहादुर जो थे बच्चे, उनके दो बच्चे थे, उनका नाम था चुन्नू और मुन्नू। चुन्नू जब खिलौने ले आया तो बोलता है कि मेला गोला कैचा चुंदर है। मुन्नू बोला, ऑल देख, मेला कैचा चुंदर है। इस तरह से दोनों आपस में बात करने लग गए कि देखो मेरा घोड़ा कैसा सुंदर है, दूसरा कहता है कि देखो मेरा कितना सुंदर लग रहा है। दोनों अपने हाथी घोड़े लेकर घर भर में उछल कूदने करने लगे। और बच्चों की माँ जो रोहिणी थी, वह कुछ देर तक खड़े खड़े उनका खेल निरखती रही, उनके खेल को इसी तरह से वह देखती रही। अंत में दोनों बच्चों को बुलाया उसने और पूछा, अरे ओ चुन्नू मुन्नू, ये खिलौने तुमने कितने में लिए हैं? अंत में उनकी माँ ने उन्हें बुलाया और उनसे पूछा कि ये खिलौने तुमने कितने में लिए हैं? मुन्नू बोला, दो पैसे में। खिलौने वाला दे गया है। तो जब माँ के पूछने पर मुन्नू ने जवाब दिया कि हमने दो पैसे में ये खिलौने लिए हैं और हमें खिलौने वाला यह खिलौने दे गया है। रोहिणी सोचने लगी, इतने सस्ते कैसे दे गया? कैसे दे गया यह तो वही जाने, लेकिन दे तो गया ही है, इतना तो निश्चय है। रोहिणी, बच्चों की माँ जो रोहिणी थी, वह मन ही मन सोचने लग गई कि इतने सस्ते खिलौने खिलौने वाले ने कैसे दे दिए, लेकिन दे भी दिए हैं, यह भी एक सच है। एक ज़रा सी बात ठहरी, रोहिणी अपने कामों में लग गई, फिर कभी उसे इस ओर विचार करने की आवश्यकता नहीं लगी। एक छोटी सी बात थी, सोचकर रोहिणी अपने कामों में, घर के कामों में व्यस्त हो गई और फिर इस बात की ओर उसका ध्यान नहीं गया। इस तरह से बच्चों छः महीने का समय बीत गया। छः महीने के बाद नगर में दो चार दिनों से एक मुरली वाले के आने का समाचार फैल गया। लोग कहने लगे, भाई वाह, मुरली बजाने में वह एक ही उस्ताद है। मुरली बजाकर गाना सुनाकर वह मुरली बेचता भी है, सो भी दो दो पैसे में। भला उसमें उसे क्या मिलता होगा, मेहनत भी तो ना आती होगी। इस तरह से छः महीने के समय बीतने के बाद नगर में एक मुरली वाले के आने की चर्चा होने लग गई और लोग कहने लगे कि वह मुरली बजाने में बहुत उस्ताद है, बहुत माहिर है। मुरली बजाता है, गाना सुनाता है और साथ ही साथ में मुरलियों को बेचता भी है, और वह भी कितने पैसे में? सिर्फ दो पैसे में। अब लोग सोचने लग गए कि भला इसमें इन दो पैसों में उसे क्या मिलता होगा, उसकी मेहनत का मोल भी उसे नहीं मिलता होगा।
तो एक व्यक्ति ने पूछ लिया, कैसा है वह मुरली वाला? मैंने तो उसे नहीं देखा। उत्तर मिला, उम्र तो उसकी अभी अधिक न होगी, वही तीस बत्तीस का होगा, दुबला पतला गोरा युवक, बीकानेरी रंग का साफा बांधता है। तो बच्चों, यहाँ पर मुरली वाले के डिलडौल की बात हो रही है। एक व्यक्ति पूछता है कि कैसा दिखता है वह मुरली वाला, तो दूसरा कहता है कि उसकी उम्र अभी अधिक नहीं है, तीस बत्तीस साल का वह होगा, गोरा पतला गोरा है, दुबला पतला युवक है और बीकानेरी रंग का वह साफा बांधता है। तो दूसरा युवक कहता है, यह वही तो नहीं है जो पहले खिलौने बेचा करता था? क्या वह खिलौने भी बेचा करता था? इस तरह से आपस में उनकी बातचीत होती है। हाँ, जो आ, आकार प्रकार तुमने बताया है उसी प्रकार का वह भी था, तो वही होगा। पर भाई है वह एक उस्ताद कि पहले खिलौने बेचता था, अब मुरलियाँ बेचता है और मुरलियाँ भी इतनी सुंदर बजाता है, केवल बेचता ही नहीं है। तो इस तरह से कहते हैं कि वह है अपने कार्य में अत्यधिक माहिर। इस तरह प्रतिदिन रोज़ इस प्रकार उस मुरली वाले की चर्चा होती। प्रतिदिन नदी जो नगर है उसकी प्रत्येक गली में उसका मादक मृदुल स्वर सुनाई देता। कहता, बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला। रोहिणी ने भी उसका यह स्वर सुना तो तुरंत ही उसे खिलौने वाले का स्मरण हो गया। उसने कहा, मन ही मन सोचने लगी वह खिलौने वाला भी इसी तरह से गाकर खिलौने बेचा करता था। ऐसा रोहिणी सोचने लग गई। जैसे ही उसने यह गीत सुना तो उसे उसकी आवाज़ को सुनकर खिलौने वाले की याद आ गई कि वह भी इसी तरह से गा गा कर खिलौने बेचता था। आगे देखेंगे, रोहिणी उठी। जैसे ही उसने उसकी आवाज़ सुनी और अपने पति विजय बहादुर के पास गई, जो विजय बाबू थे उनके पास गई और उनसे कहा, ज़रा उस मुरली वाले को बुलाओ तो चुन्नू मुन्नू के लिए ले लो, क्या पता फिर इधर आए ना आए, वे भी जान पड़ता है पार्क में खेलने निकले। इस तरह से रोहिणी गई अपने पति के पास और उसने कहा कि ज़रा उस मुरली वाले को बुला लो, चुन्नू मुन्नू के लिए मुरलियाँ ले लो। चुन्नू मुन्नू भी अभी यहाँ नहीं है, लगता है कि उद्यान में खेलने के लिए गए हैं। विजय बाबू उस समय समाचार पत्र पढ़ रहे थे। वे उसे उसी तरह से लिए हुए अपने हाथ में दरवाजे की ओर आए और मुरली वाले से कहते हैं कि भाई किस तरह देते हो मुरली? अर्थात उन्होंने मुरली वाले से मुरली का दाम पूछा कि मुरलियों का क्या दाम है। किसी की टोपी गली में पड़ी, किसी का जूता पार्क में छूट गया।
और किसी की सोथनी सोथनी का मतलब होता है पजामा, ही ढीली होकर लटक आई। जब बच्चों ने मुरली वाले का गान सुना, मुरली वाले की आवाज़ सुनी तो उसको दौड़ते सुनते ही सब दौड़ पड़े। दौड़ते हुए किसकी टोपी गली में गिर गई और किसी का जूता जो था वो पार्क में छूट गया और किसी की जो पजामी थी वह ढीली हो गई। इसी तरह से बच्चे दौड़ते हुए, हाँफते हुए बच्चों का जो झुंड था वह सब कहाँ पहुँच गया? मुरली वाले के पास। और सब एक ही स्वर में कहने लगे, हम भी लेंगे मुरली, हम भी लेंगे मुरली। तो इस तरह से सभी मुरलियाँ लेने के लिए कहने लगे। मुरली वाला हर्ष से गदगद हो उठा, वह अत्यंत ही प्रसन्न हो गया। बोला, सबको देंगे भैया, लेकिन ज़रा रुको, ठहरो, एक एक को देने दो। तो इस तरह से मुरली वाला अत्यंत ही हर्षित हो गया और कहता है कि सभी को मुरली देंगे, लेकिन थोड़ा सा रुको और ठहर जाओ, एक एक करके हम सबको मुरलियाँ देंगे। अभी इतनी जल्दी हम कहीं लौट थोड़े ही जाएँगे, बेचने ही तो आए हैं। और है भी इस समय मेरे पास एक दो नहीं, पूरी सत्तावन मुरलियाँ। तो इस तरह से वह कहता है बच्चों को कि आप सभी अधीर ना हो, मेरे पास एक दो मुरलियाँ नहीं, पूरी सत्तावन मुरलियाँ हैं और मैं सबको मुरलियाँ दूँगा। इस तरह से वह बच्चों से कहता है। आगे विजय बहादुर जो थे उनसे वह बात करता है कि हाँ बाबूजी, क्या पूछा था आपने, कितने में दी है? दी तो वैसे तीन तीन पैसे के हिसाब से है, पर आपको दो दो पैसे में दे दूँगा। इस तरह से वह विजय बाबू से कहता है कि मेरी मुरलियों का दाम ऐसे तो मैं तीन तीन पैसे में बेचता हूँ, लेकिन आपको मैं दो दो पैसे में ही दे दूँगा। तो विजय बाबू भीतर बाहर दोनों ही रूपों में मुस्कुरा दिए। उसकी बात को सुनकर दोनों हंस दिए विजय बाबू अंदर ही अंदर और मन ही मन कहने लगे, कैसा है, देता तो सबको इसी भाव से है, पर मुझ पर उल्टा एहसान लाद रहा है। कि उनका सोचना था ऐसा कि यह जो सामान बेचने वाले होते हैं वो ऐसा ही करते हैं कि देते सबको एक ही भाव से हैं, लेकिन ऐसा कह कर कि मैं आपको इतने पैसे में दे रहा हूँ, एहसान लाते हैं। फिर बोले, तुम लोगों की झूठ बोलने की आदत होती है, देते होगे सभी को दो दो पैसे में और मुझ पर क्या कर रहे हो, एहसान लाद रहे हो। इस तरह से वह मुरली वाले से वे कहते हैं। मुरली वाला एकदम अप्रतिभ हो जाता है, एकदम अचरज में पड़ जाता है। बोला, आपको क्या पता बाबूजी, इनकी असली लागत क्या है।
कि वो कहता है कि इसकी जो लागत है उसका आपको अंदाज़ा नहीं है और यह तो ग्राहक का दस्तूर होता है, ग्राहक तो ऐसा सोचता ही है कि दुकानदार चाहे हानि उठाकर चीज़ क्यों ना बेच दे, पर ग्राहक क्या है, यही समझता है कि दुकानदार तो मुझे लूट ही रहा है। आप भला काहे को विश्वास करेंगे? आप ऐसा, आप ही ऐसा ही सोचते हैं और आप क्यों विश्वास करने लगे? लेकिन सच पूछिए तो बाबूजी, असली दाम दो ही पैसा है। आप कहीं से दो पैसे में ये मुरली नहीं पा सकते। मैंने तो पूरी एक हज़ार बनवाई थी, तब मुझे इस भाव पड़ी। तो इस तरह से मुरली वाला कहता है कि बाबूजी इसकी लागत तो इतनी है और मैंने बहुत सारी बनवाई थी तो मुझे इस भाव में ये पड़ गई। विजय बाबू बोले अच्छा मुझे ज़्यादा वक्त नहीं है, जल्दी से दो ठोक निकाल दो, मतलब दो पीस निकाल के मुझे दे दो, ऐसा वो कहते हैं। दो मुरलियाँ लेकर विजय बाबू फिर मकान के भीतर पहुँच गए। मुरली वाला देर तक उन बच्चों के झुंड में मुरलियाँ बेचते रहा। उसके पास कई रंग की मुरलियाँ थी। बच्चे जो रंग की मुरली पसंद करते, मुरली वाला उसी रंग की मुरली निकाल कर उनको दे देता था। आगे देखते हैं बच्चों पाठ में। यह बड़ी अच्छी मुरली है, तुम यही ले लो बाबू। राजा बाबू तुम्हारे लायक तो बस यही है। हाँ भैया तुमको वही देंगे, ये लो, तुमको वैसी ही चाहिए ना। यह इस तरह से मुरली वाला प्रत्येक बच्चे को उसकी इच्छा अनुसार मुरलियाँ दे रहा था। नारंगी रंग की, अच्छा वही लो। ले आए पैसे, अच्छा ये लो तुम्हारे लिए मैंने पहले से ही निकाल रखी थी। तुमको पैसे नहीं मिले, तुमने अम्मा से ठीक तरह से मांगे ना होंगे। धोती पकड़कर पैरों में लिपटकर अम्मा से पैसे मांगे जाते हैं। बाबू हाँ फिर जाओ, अब की बार मिल जाएँगे। दुअन्नी है तो क्या हुआ, ये लो पैसे वापस लो। ठीक हो गया ना हिसाब, मिल गए पैसे। देखो मैंने तरकीब बताई। अच्छा अब तो किसी को नहीं लेना है, सब ले चुके हैं। तुम्हारी माँ के पास पैसे नहीं हैं, अच्छा तुम भी यह लो। अच्छा तो अब मैं चलता हूँ। इस तरह से मुरली वाला आगे बढ़ गया। इस तरह से वह सभी बच्चों को मुरलियाँ दिया और आगे बढ़ गया। आज अपने मकान पे बैठी हुई रोहिणी मुरली वाले की सारी बातें सुन रही थी। आज भी उसने अनुभव किया कि वह बच्चों से इतने प्यार से बात करता है, ऐसा फिरनी वाला उसने कभी नहीं देखा था। फिर वह सौदा भी कैसा सस्ता बेचता है, भला आदमी जान पड़ता है, समय की बात है, जो बेचारा इस तरह से मारा मारा फिरता है, पेट जो न कराए सो थोड़ा। इस तरह से मुरली वाले की बातों को सुनकर रोहिणी सोचती है कि अत्यंत ही भला आदमी है और इस तरह इसे आज सामान बेचना पड़ रहा है, तो यह सब इसकी मजबूरी वश है। इस तरह मुरली वाले का क्षीण स्वर दूर निकट की गली तक पहुंच पड़ा, सुनाई दिया कि बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला।
रोहिणी इसे सुनकर मन ही मन कहने लगी, और स्वर कैसा मीठा है इसका। बहुत दिनों तक रोहिणी को मुरली वाले का मीठा स्वर और उसके बच्चों के प्रति स्नेह सिक्त बातें याद आती रहीं। वह उस उस विषय में सोचती रही। महीने के महीने आए और चले गए। फिर मुरलिया वाला भी नहीं आया, मुरली वाला। धीरे धीरे उसकी याद जो है, स्मृति जो है, क्षीण हो गई। आठ मास के बाद सर्दी के दिन थे। रोहिणी स्नान करके मकान की छत पर चढ़कर आजानुलंबित केशराशि सुखा रही थी। अब आठ महीने का समय बीत गया और रोहिणी सर्दी के दिन आ गए। रोहिणी जो है नहा के स्नान करके मकान की छत पर आजानी लंबित केश राशि, अर्थात घुटनों से भी लंबे जो उसके बाल, वह सुखा रही थी छत पर खड़े खड़े, तो उसे सुनाई दिया एक स्वर, बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। मिठाई वाले का यह स्वर उसे परिचित जान पड़ा। झट से रोहिणी नीचे उतर आई। उस समय उसके जो पति थे वो मकान में नहीं थे। हाँ, उनकी वृद्धा दादी थी। तो रोहिणी उनके निकट आकर बोली, दादी चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है, ज़रा मिठाई वाले को आवाज़ दे दो और कमरे में चलकर ठहराओ। मैं इधर कैसे जाऊँ, कोई आता ना हो, ज़रा हटकर मैं भी चिक्की ओट में बैठ जाऊँगी। इस तरह से रोहिणी ने कहा दादी से कि थोड़ा चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है, मिठाई वाले को बुला लो, मैं इस तरह से बाहर नहीं निकल सकती हूँ घर से, और मैं भी चिक्की पर्दे की आड़ में बैठ के बैठे रहूँगी। इस तरह से बात हुई। दादी उठकर कमरे में आकर बोली, ए मिठाई वाले इधर आना। मिठाई वाला निकट आ गया। कितनी मिठाई दूँ माँ? ये नए तरह की मिठाइयाँ हैं, रंग बिरंगी, कुछ खट्टी कुछ मीठी, जायकेदार, बड़ी देर तक मुंह में टिकती हैं, जल्दी नहीं घुलती, बच्चे बड़े चाव से चूसते हैं। इन गुणों के सिवा ये खांसी भी दूर करती हैं। कितनी दूँ? चपटी गोली, पहलदार पहलदार गोलियाँ, पैसे की सोलह देता हूँ। इस तरह से मिठाई वाले ने कहा कि कितनी मिठाई चाहिए, अत्यंत रंग बिरंगी है, खट्टी मीठी है, जायकेदार है और जल्दी नहीं घुलती, काफ़ी देर तक मुंह में रहती हैं। साथ ही साथ ये केवल स्वादिष्ट ही नहीं है, इसमें गुण भी है कि यह खांसी भी दूर करती है। कैसी गोलियां लेंगी आप, चपटी वाली कि गोल? पैसे की सोलह है, ऐसा वो कहता है। तो दादी दाम सुनकर बोलती है कि सोलह तो बहुत कम है, भला पच्चीस तो दे देते। मिठाई वाला, नहीं दादी, अधिक नहीं दे सकता, इतना भी देता हूँ, यह अब मैं तुम्हें क्या, खैर मैं अधिक नहीं दे सकूँगा। वो कहता है कि नहीं दादी, इससे ज़्यादा नहीं दे सकता, सोलह भी दे रहा हूँ तो तुमको दे रहा हूँ। रोहिणी दादी के पास ही थी, बोली दादी फिर भी काफ़ी सस्ती दे रहा है, चार पैसे की आप ले लो, यह पैसे रहे।
मिठाई वाला मिठाइयाँ गिनने लगा। तो चार की दे दो। अच्छा पच्चीस नहीं सही, बीस ही दे दो। दादी फिर से कहने लगी, अरे हाँ मैं बूढ़ी हुई, मोल भाव अब मुझसे ज़्यादा करना मुझे नहीं आता, बीस दे दो भाई तुम। कहते हुए दादी के पोपले मुँह में ज़रा सी मुस्कुराहट फुट पड़ी। दादी अपनी इस बात पे खुद भी हंस पड़ी। रोहिणी ने दादी से कहा, दादी इससे पूछो तुम इस शहर में और भी कभी आए हो या पहली बार आ रहे हो? यहाँ के निवासी तो तुम नहीं हो। ऐसा दादी से पूछने के लिए, रोहिणी मिठाई वाले से पूछने के लिए कहती है। दादी ने इस कथन को दोहराने की चेष्टा की ही थी कि मिठाई वाले ने उत्तर दिया। उसे सुनाई दी रोहिणी की बात तो उसने कहा, पहली बार नहीं आया हूँ, कई बार आ चुका हूँ पहले भी। रोहिणी चिक की आड़ से, पर्दे की आड़ से कहती है, पहले यहीं मिठाई बेचते हुए आए थे या कोई और भी चीज़ लेकर आए थे? तो मिठाई वाला हर्ष खुशी के साथ संशय कि इस तरह के सवाल क्यों पूछ रही है और विस्मय भाव से, आश्चर्य से के भावों से डूबकर बोला कि ये इससे पहले मुरली लेकर आया था और उससे पहले खिलौने भी लेकर आया था। रोहिणी का अनुमान जो था, अंदाज था, वो ठीक निकला। अब तो वह उसे और भी बहुत कुछ बातें पूछने के लिए अस्थिर हो उठी। बिल्कुल आ, उसका मन में कि और बहुत सी बातें जानने की लालसा जाग गई। वह बोली, इन व्यवसायों में भला तुम्हें क्या मिलता होगा? वह बोला, मिलता भला क्या है, यही है कि खाने भर को मिल जाता है, मेरी दाल रोटी चल जाती है, कभी नहीं भी मिलता है, पर हाँ संतोष, धीरज और कभी-कभी असीम सुख, ऐसा सुख जिसकी कोई सीमा नहीं है, वह मुझे मिलता है और मैं ये इसी सुख को पाना भी चाहता हूँ, ऐसा मिठाई वाला कहता है। सो कैसे, वह भी बताओ, रोहिणी पूछती है। अब व्यर्थ उन बातों की चर्चा क्यों करूँ? मिठाई वाला कहता है, उन्हें आप जाने ही दीजिए, उन बातों को सुनकर आपको अत्यंत कष्ट होगा, दुख होगा। अब जब इतना बता दिया है तब और भी बता दो, रोहिणी कहती है। मैं बहुत उत्सुक हूँ, तुम्हारा हर्जाना होगा, मिठाई मैं और ले लूँगी कि इतनी बातें करने में तुम्हारी समय व्यर्थ नहीं होगा, मैं तुमसे और मिठाइयाँ खरीद लूँगी, ऐसा वो कहती हैं। अतिशय गंभीरता के साथ मिठाई वाले ने कहा, मैं भी अपने नगर का एक प्रतिष्ठित आदमी था। मकान, व्यवसाय, गाड़ी घोड़े, नौकर चाकर सब कुछ मेरे पास था। स्त्री भी थी और छोटे छोटे दो बच्चे भी थे। मेरा वह सोने का संसार था, अत्यंत ही सुंदर मेरा संसार था। बाहर संपत्ति का वैभव था और घर के भीतर सांसारिक सुख। स्त्री सुंदर थी, मेरी प्राण थी, और बच्चे ऐसे सुंदर थे जैसे सोने के सजीव खिलौने। अत्यंत ही प्यारे बच्चे मेरे थे। किन उनकी अटखेलियों से मेरे घर में दिन भर कोलाहल मचा रहता। समय की गति कहे विधाता का लीला, अब कोई नहीं है, ऐसा वह बताता है मिठाई वाला। दादी प्राण नहीं निकले, इसलिए अपने उन बच्चों की खोज में निकला।
वो बताता है कि इस तरह से मैंने अपने बच्चे, दो बच्चे थे मेरे और पत्नी दो, सबको खो दिया, किंतु आज मैं फिर भी जीवित बचा हुआ हूँ और अपने उन बच्चों की ही तलाश करने को निकला हूँ। वे सब अंत में होंगे तो यहीं, अर्थात मृत्यु के बाद पुनः जन्म होता है और मेरे बच्चों का भी पुनः जन्म हुआ होगा और वह इन्हीं बच्चों में कहीं ना कहीं होंगे। आखिर कहीं ना कहीं तो जन्मे होंगे। इस तरह रहता घुल मिल कर मरता, इस तरह सुख संतोष के साथ मरूंगा। इस तरह के जीवन में कभी कभी एक इन बच्चों में अपने उन बच्चों की झलक में देख लेता हूँ। ऐसा जान पड़ता है जैसे वे इन्हीं में उछल उछल कर हंस खेल रहे हों। पैसों की कमी थोड़ी ही है, आपकी दया से मेरे पास पैसे काफ़ी हैं, जो नहीं हैं वह मैं इस तरह से पा जाता हूँ। ऐसा मिठाई वाला अपने जीवन वृत्तांत को सुनाता है। रोहिणी ने अब मिठाई वाले की ओर देखा। उसकी आंखों में आंसू से तर थी। उसके अपने दुख को बताकर मिठाई वालों की आंख में जो है आंसू आ गए थे। इसी समय चुन्नू मुन्नू आ गए और रोहिणी से लिपट कर उसका आंचल पकड़कर बोले, अम्मा मिठाई मुझसे लो। यह कहकर तत्काल उसने कागज़ की दो पुड़ियों में मिठाइयों से भरी और मिठाई वाले ने चुन्नू मुन्नू को दे दी। तो जब चुन्नू मुन्नू ने मिठाई मांगी तो मिठाई वाले ने कहा कि नहीं, मैं देता हूँ तुमको, और इस तरह से उसने चुन्नू मुन्नू को मिठाई दी। रोहिणी ने पैसे दिए तो मिठाई वाले ने उसे लेने से इनकार कर दिया और मिठाई वाले ने अपनी पेटी उठाई और कहा, अब इस बार ये पैसे न लूँगा। दादी बोली, अरे अरे ना ना, ये पैसे तो ले जा भाई। तब तक आगे फिर वही स्वर सुनाई पड़ा, उसका मादक और मृदुल स्वर, बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। इस तरह से मिठाई वाले ने अपनी पूरी कहानी सुनाई और बच्चों को मिठाइयाँ दी और उसके पैसे नहीं लिए और फिर उसी तरह से बच्चों को पुकारता हुआ वह निकल पड़ा। इस तरह से बच्चों, आज की कहानी हमें यहीं समाप्त हुई। मुझे उम्मीद है कि आपको यह कहानी समझ में आई होगी। धन्यवाद।